गुड मॉर्निंग स्टुडेंट आज हम हिस्टी का चैप्टर नमबर थर्ड पढ़ रहे थे दा फर्स्ट फार्मन और हैडर जितना हो गया था उसे आगे पढ़ेंगे नियूलिथिक टूल्स टूल्स क्या आते हैं उपकरण होते हैं टूल्स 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 टूल् इंज मो इंडेफ्ति। फिया है। निफिया है। जोते हैं व्यून कुछ को रंडेफ्ने के लिए और और या जाते हैं। stone axis found from barely district करनाट का and the central प्रंगान ज्हार खंड also belong to the city stone axis क्या होती है पत्थर की कुलाडी found from barely district काप में से होती है एक barely district में पाये जाती है central प्रंगान में ज्हार खंड में also belong to this period इस पहले जमाने वाले में पाये जाती है आगे है life of the people tribes tribes क्या होते हैं जिन जाती जो people जिन जाती हो में कैसी थी कैसे वो रहते थे उनके बारे में बताया गए earlier man moved in group to protect himself from wild life जो earlier man थे वो कैसे protect करते थे कैसे रहते थे wild animal के साथ his group consists of man women, children and domestic एक गूब बना हुआ था जो हूंक आदमियों को ऑद्यों को बच्चो को डोमेस्टिक अनीमल से सेकलर में लेंट करते फिलेजी में करती थे the people living in these villages formed a tribe जो people लीभे थे न मैं किस पोरम में रहते थे जन जाती के फुम में रहते हैं addos में आपढ़ांद प्रय थे शीड़ जफ सबलाइबी आप हर कोई अबरी में बेंबर हर एक मैंबर रुट फिरा ना जन जाती कि अपना काम डिवाइड करता है एक दूसरे के साथ. They also go time to take part, singing, dancing, and other recreation activities. हर काम जोंसा करें थे हैं उसका go time to, हर काम के लिए time निकल जहाँ, singing, dancing, and other morangian activities होती है. tribes are formed by families living together in small settlements for two or थ्री जनेशन, दे वर यूज लेटेट तो इच अधर, ट्राइब किसकी वो फैमिली के साथ रहते थे, एक ठे, स्माल, छोटा सैटलमेंट करते थे, और दो या तीन जनेशन तो रहते ही रहते थे, दे आर दा यूज रेटेट तो इच अधर, एक रूसे से तो रेलेटिट हो है ड्रिंग पशु पालन करने का, फीशिंग मचली पालन करने का, दा वूमेन डिट मोस्ट ओप अगरिकल्चर पर, जो ओरती थी, जाल ज़्यादा कौन सा काम करा करती थी, खेपती बारी का काम करा करती थी, दे प्रिपेर फूड लुक्ड अफर दा प्लांट एंड अड क्या करती प्लांट एंड हालवेस्टिंग ग्रिएंड अनाज्यों को कारती थी, बोद मैन और वूमेन लुक्ड आफ्टर दा एनिमल्स, जो मैं दोनों और आदमी दोनों किसी लुक्ड होते थे, एनिमल्स के देख वाल किया करते थे, और दे क्लिन एंड मिल्क देम, ठाकि कि उनको लों के क्लीन साफ सुत्रा मिल सके ताकि वह सवस्त्र जरी साफ मिलेगा दूर्ज मिलेगा तो अच्छी उनके लिए अच्छा होएगा हेल्थी होएगा उनका स्वास्त अच्छा रहेगा ठीक है बच्चो आज हम इतना ही पढ़ेंगे और हम कल वाले लेक्टर में